नमस्कार। राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Patna Bihar में आपका स्वागत है। हम आपके समक्ष प्रस्तुत हैं Hindi की एक कक्षा लेकर। हम आज कक्षा 11 की पाठ्यपुस्तक दिगंत भाग एक के अध्याय तीन को पढ़ने वाले हैं, जिसके एक हिस्से को हमने पढ़ा था और इसका शीर्षक है आँखों देखा गदर, जिसके रचनाकार थे विष्णु भट्ट गोडसे वरसईकर। हमने पिछली कक्षा में यह देखा था कि यह मूलतः कोई लेखक नहीं है, यह पुरोहिती कर्मकांड का काम करते हैं या कृषि इनकी आजीविका का साधन रहा है। लेकिन अपनी आजीविका को चलाने के लिए जब जहां वह रह रहे थे वहां से उनकी आजीविका पूरी नहीं चल सकी तो वह एक जगह यज्ञ हो रहा था, उस यज्ञ में कुछ पौरोहित्य के तौर पर अधिक धनराशि मिल जाए इस आशा के साथ वह उत्तर भारत की ओर आए थे। और उत्तर भारत पहुंचते के साथ उन्हें सूचना मिली थी कि यहाँ क्रांति होने वाली है, लेकिन फिर भी वह ग्वालियर के रास्ते होते होते झांसी पहुंच गए थे और झांसी पहुंचने के बाद झांसी की रानी लक्ष्मीबाई से इनकी मुलाकात होती है। तेजस्वी थे, विद्वान थे। ऐसी स्थिति में रानी लक्ष्मीबाई इनसे प्रभावित होती हैं और इन्हें अपने ही साथ महल में रख लेती हैं। लेकिन कुछ ही दिन पश्चात, कुछ ही समय पश्चात वहाँ युद्ध शुरू हो जाता है। अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति थी, प्रथम क्रांति, तो हम उसी के युद्ध की स्थिति को देख रहे हैं। हमने देखा था कि पहले दिन और दूसरे दिन हमारी सेनाओं यानी रानी लक्ष्मीबाई की सेना ने अंग्रेज़ों से युद्ध किया और उसमें हमारी जीत मिल रही थी। फिर तीसरे दिन से स्थिति बदलने लगती है और सातवें दिन तक की हम पूरी घटनाओं को हमने पढ़ा था। तो आइए आज आठवें दिन से हम प्रारंभ करते हैं कि उसके बाद युद्ध किस दिशा में मुड़ता है। और यह चूँकि आंखों देखी बात है, इसमें किसी प्रकार की कहानी की बात नहीं है, कोई कल्पना इसमें नहीं है, अतः यह आप जिए इसे कि कैसे एक युद्ध किस प्रकार की परिस्थिति पैदा करती है। तो आइए देखते हैं आठवें दिन से क्या होता है। आठवें दिन बड़ी प्रलय मची और बड़ा घनघोर युद्ध हुआ। बहादुर लोग जोर जोर से एक दूसरे को बढ़ावा दे रहे थे, यानी हौसला दे रहे थे एक दूसरे को। बंदूकों और तोपों की आवाज़ के सिवा और कुछ सुनाई ही न देता था। नरसिंघे, नगाड़े, बिगुल आदि बज रहे थे। धूल और धुआं, बारूद, गोले, बंदूक और बाजों की आवाज़, मनुष्य के चित्कार, सब मिलकर बड़ा ही भयंकर वातावरण उपस्थित कर रहे थे। अंग्रेजी फौजों ने बड़ी तबाही मचाई।
लेखक यह वर्णन करते हैं कि आठवें दिन बड़ा भयंकर युद्ध हुआ और इस युद्ध में ऐसा भयंकर युद्ध हुआ कि चारों तरफ मनुष्य के रोने की आवाज़, बम की आवाज़, गोले की आवाज़, झगड़े की आवाज़, चित्कार की आवाज़, ये सारी चीज़ें एक साथ हो रही थी। और ऐसा होने के कारण एक अलग ही भयानक दृश्य उपज वहाँ उपस्थित हो रहा था, जिसे झेलना बहुत आसान नहीं था। तो ये बड़ा ही विभत्स दृश्य वर्णन कर रहे हैं। यद्यपि हम बार बार इस बात को समझ रहे हैं कि विष्णु भट्ट गोडसे वरसईकर कोई पारंपरिक लेखक नहीं है, लेकिन जब आदमी कल्पना से बाहर जिस जिसे उसने देखा हो, जिया हो, अगर उसे कलमबद्ध करता है तो वह बहुत ज़्यादा अंदर तक सटीक ढंग से वह हमारे लगता है मन में, और वह पढ़ने के बाद ऐसा होता है, ऐसा महसूस होता है कि हम उसे देख रहे हैं, उसे हम भी महसूस कर रहे हैं। आप ऐसा इसे इसमें बार बार इस पाठ में महसूस करेंगे। अंग्रेजी फौजों ने बड़ी तबाही मचाई। परकोटे पर के सिपाही और गोलंदाज एक के बाद दूसरे गिरते थे और उनकी जगह नए लोग खड़े किए जाते थे। बाई साहब को बड़ी मेहनत करनी पड़ी थी। चारों तरफ घूम घूम कर सारा प्रबंध कर रही थी। यहाँ बाई साहब से तात्पर्य रानी लक्ष्मीबाई से है। जहाँ जरा कमजोरी देखी वहीं आदमी बढ़ाए, आदमियों को हिम्मत दी, परंतु उन्हें बड़ी ही चिंता थी कि पेशवा की तरफ से मदद क्यों नहीं आ रही। इस चिंता ने उन्हें किंग कर्तव्य विमूढ़ बना दिया था। यानी लगातार अंग्रेजी फौजों ने तबाही मचा रखी थी। इस तरफ के एक सिपाही गिरते, दूसरे खड़े किए जाते थे, फिर वह गिरता था, तीसरा खड़ा किया जाता था। स्वयं रानी लक्ष्मीबाई सभी को हौसला दे रही थी। सभी लोगों को लगातार नए लोगों को युद्ध में कौशल कुशल लोगों को खड़ा कर रही थी। युद्ध अपने स्तर से चल रहा था, लेकिन उन्हें चिंता इस बात की थी कि पेशवा के तरफ से जो मदद आने वाली थी वो मदद अभी तक नहीं आई थी, और ये चिंता की बात इन्हें धीरे धीरे और निराशा में धकेल रहा था। तो आइए देखते हैं फिर आगे क्या होता है। इधर कालपी से तात्या टोपे पंद्रह हजार फौजें लेकर निकला और डबल कूच करता हुआ झांसी पहुंचा। रातों रात मोर्चा बांधकर उसने तोपों में पलीता लगाया। इधर कप्तान साहब भी अंग्रेजी फौज लेकर उससे लड़ने के लिए आधम का। वह लड़ाई का दसवां दिन था। झांसी के सब लोग इस लड़ाई पर ही झांसी के भाग्य का निर्णय समझते थे।
यानी तात्या टोपे पंद्रह हजार फौज लेकर निकले थे और फिर अंग्रेज की तरफ से भी कप्तान युद्ध करने के लिए लड़क कूद पड़े थे युद्ध में। ऐसी स्थिति में युद्ध हो रहा था लगातार, दसवां दिन था युद्ध का, और सभी लोगों को, झांसी के सभी लोगों को लग रहा था कि यह युद्ध निर्णायक साबित होगा। अगर आज हम जीतते हैं तो जीतते हैं, हारते हैं तो हार जाएंगे। ऐसी स्थिति में युद्ध की परिणति क्या होती है, इस पर ध्यान देने के अलावा हमें यह भी समझना चाहिए कि युद्ध की परिस्थिति कैसी होती है, उस वक्त आम लोगों की का जीवन कैसे प्रभावित होता है, नकारात्मक रूप से कैसे प्रभावित होता है। तो बार बार मैं इस बात का जिक्र आपसे कर रहा हूँ कि युद्ध को जितना टाला जा सके उतना बेहतर है मानव समाज के लिए, क्योंकि कितने लोग, निर्दोष लोग उसमें मारे जाते हैं, ये हम इस पाठ में देख रहे हैं। गोले गिरते थे, वहाँ के आसपास के घर पूरे जल जाते थे, वहाँ के लोग मारे जाते थे। इसमें उन लोगों का क्या दोष जो मारे जा रहे थे। ऐसी स्थिति में युद्ध जो है किसी के लिए भी लाभकारी सिद्ध नहीं होता है। झांसी के सब लोग इस लड़ाई पर ही झांसी के भाग्य का निर्णय समझते थे। सब लोग युद्ध देखने के लिए परकोटे की दीवार पर आकर जम गए। दोनों ही ओर के सिपाही अपनी जान होम कर लड़ रहे थे। किसी को भी अपना भान नहीं रहा। आमने सामने की लड़ाई थी। प्यादे से प्यादा, सवार से सवार जूझ रहा था। बिगुल, नरसिंहों, बंदूकों, तोपों इत्यादि की आवाज़ हवा में धुंध बनकर छा गई थी। झांसी वाली बाई और उसके सरदार लोग दूरबीन लगाकर देख रहे थे। यहाँ युद्ध इस प्रकार से हो रहा था। युद्ध का एक नियम होता था पहले, अब तो शायद नियम से युद्ध नहीं होता है, कि प्यादे से प्यादा यानी पैदल जो सैनिक है उसका पैदल सैनिक से युद्ध होगा, घुड़सवार जो है उसका घुड़सवार से होगा, जो हाथी पर विराजमान सैनिक है हाथी से विराजमान सैनिक से होगा। तो ऐसी स्थिति में इस प्रकार से नियमबद्ध तरीके से युद्ध होता था। ये युद्ध चल रहा था और इस युद्ध को देखने के लिए झांसी के जो लोग थे परकोटे पर पूरे खड़े थे और देख रहे थे, क्योंकि सभी को यह भान था कि इसी युद्ध, यह निर्णायक युद्ध है, इसी से झांसी का भविष्य तय होगा कि वह किधर जाएगा, वह झांसी हमारे पास रहेगा पास रहेगा या फिर वह अंग्रेजों के पास चला जाएगा। स्वयं रानी लक्ष्मीबाई भी दूरबीन की सहायता से देख रही थी उस युद्ध को पूरा आंखों देखी। परंतु झांसी के दुर्भाग्य से कहो या तात्या टोपे की अकुशलता से कहो या हिंदी सिपाहियों के नादान और अशूर होने से कहो, तात्या टोपे की फौज टूटने लगी। वही तात्या टोपे जो पंद्रह हजार फौज लेकर आए थे और युद्ध कर रहे थे। अंग सिपाही लोग भागने लगे।
अंग्रेजी फौजों ने मोर्चों पर से तोपें निकालकर भागने वालों पर निशाना साधा। रिसाले सवारों ने एकदम हल्ला बोल दिया। यह देखकर स्वयं तात्या टोपे भी चौबीस पने और छत्तीस पने की तोप वहीं छोड़कर निकल लिए। विजय मिलने से अंग्रेजों की हिम्मत दुगनी चौगुनी हो गई। उन्हें लड़ाई का सामान भी मिला। झांसी वालों में हाहाकार मच गया। सब लोग दुख, भय और निराशा से टूट गए। यानी उस युद्ध की, जिस युद्ध पर सब लोग आस लगाए बैठे थे, जिसमें तात्या टोपे अपने पंद्रह हजार सैनिकों के साथ लड़ रहे थे, उस युद्ध की अंतिम परिणति इस प्रकार होती है कि युद्ध में अंग्रेज़ों की विजय होने लगती है और जब एक पक्ष की विजय होती है तो दूसरे पक्ष के सैनिकों में हाहाकार मचना स्वाभाविक है। तो तात्या टोपे के सैनिकों में हाहाकार मच गया और लोग भागने लगे, सिपाही लोग भागने लगे। फिर स्थिति ऐसी हुई कि तात्या टोपे भी वहाँ से अपने सारे सामानों को छोड़कर वहाँ से भाग जाते हैं। जब भाग जाते हैं तो उनके, उनका तोप और उनके लड़ने वाले सारे शस्त्र अस्त्र वह सब अंग्रेज़ों के हाथ लग जाते हैं। और जब एक बार अंग्रेज युद्ध में एक पक्ष में जीत हासिल कर लेते हैं तो उसके बाद उनकी शक्ति और उनका उत्साह और दुगना हो जाता है और फिर लड़ने के लिए वह और शक्ति के साथ आगे झांसी की ओर और किले की ओर बढ़ने लगते हैं। परंतु निराशा की शक्ति भी कुछ विलक्षण होती है। सिपाहियों को जब यह विश्वास हो गया कि झांसी अंग्रेजों के हाथ लगेगी और वे हमारे ऊपर जरा भी दया न करेंगे, इस विचार से उनका हौसला और दूना हो गया। बाई साहब ने सब सरदारों को इकट्ठा करके कहा कि या झांसी लड़ी तो कुछ पेशवा के बल पर नहीं और आगे भी उसे किसी की मदद की जरूरत नहीं। ऐसा निश्चय करके सरदार लोग स्वयं और स्वयं बाई साहब परकोटे की दीवारों पर फिर से मेहनत करने लगे। उसी रात, उसी दिन रात में अंग्रेजी गोलंदाजों ने फिर भयंकर हमला किया। शहर और किले पर लाल लाल गोलों की झड़ी लगा दी। किले के सब लोग रात भर जागते हुए बैठे रहे। यानी जब एक तरफ तात्या टोपे लड़ रहे थे तो जहां आशा बंधी हुई थी, जैसे ही वह युद्ध में हारने लगते हैं, निराशा में सभी लोग चले जाते हैं। लेकिन लेखक कहते हैं कि निराशा भी एक अलग प्रकार की शक्ति देती है और उस शक्ति के साथ लक्ष्मीबाई स्वयं खड़ी होती हैं और कहती हैं कि कुछ पेशवा के बल पर हम इस युद्ध को प्रारंभ हमने नहीं किया था, हम लड़ेंगे और लड़ते रहेंगे। ऐसी स्थिति में उनके ऐसा कहने से उनके सरदारों में और उनके सैनिकों में उत्साह दुगना हो गया और फिर वो लड़ने के लिए किले पर पूरी तरह मुस्तैदी के साथ पुनः आ जाती हैं। लेकिन फिर उसी रात अंग्रेज़ों ने गोले दागने शुरू किए और पूरे शहर पर लाल लाल गोलों की झड़ी लगा दी।
रात गई और युद्ध का ग्यारहवां दिन आ पहुंचा। बाई साहब तलवार बांधे हुए चारों तरफ सबको हिम्मत बंधा रही थी। जाहिर सी बात है, युद्ध में हिम्मत बंधाना एक महत्वपूर्ण कार्य होता है। यदि आपके सैनिकों की हिम्मत टूटने लगे और हिम्मत बंधाने वाला कोई न हो तो वह और कमज़ोर होते जाएंगे। ऐसी स्थिति में रानी लक्ष्मीबाई ने वीरता और साहस का परिचय देते हुए अपने सैनिकों को हिम्मत बंधाने का काम किया और स्वयं तलवार लेकर डटी रही और खड़ी हो गई। बाई साहब तलवार बांधे हुए चारों तरफ सबको हिम्मत बंधा रही थी। गोलंदाजों को बख्शिशें दी गई, यानी कुछ अतिरिक्त पैसे उनको दिए गए जो गोला दाग रहे थे उनको। जो तोपें बंद हो गई थी वे फिर शुरू हो गईं। अंग्रेजों ने अपनी सारी गरनाली तोपें किले पर ही लगा दी, चूँकि किले में ही सारे लोग छिपे हुए थे। सारे लोग, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, उनके सारे सरदार, सभी लोग किले में ही थे। तो सारी जो उनकी शक्ति थी अंग्रेजों की, वो किले की ओर ही आकर स्थिर हो गई। तब तो महलों में हाहाकार मच गया। उस दिन महलों पर ही अंग्रेजी तोपों की शनि दृष्टि थी, परंतु खास महल को कोई नुकसान नहीं पहुंचा। बादशाही जमाने का चूने से बना हुआ मजबूत महल कुछ यूं ही टूट सकता था। जहां गोला पड़ता वहां उतना बड़ा छेद हो जाता था। यूं दो तीन छतों में भंबक हो जाते थे और गोला नामा नाकाम हो जाता था। परंतु ऐसा नुकसान भी कुछ कम न हुआ था। यानी बारहवें दिन अंग्रेजों के निशाने पर वह पूरा किला था, पूरा महल था। ऐसी स्थिति में लगातार गोले उन पर बरसाए जा रहे थे। लेकिन लेखक लिखते हैं कि गोले से बहुत अधिक नुकसान महल को नहीं हुआ, क्योंकि वह बहुत पहले चूने की ये से बनाई गई दीवार थी, मजबूत दीवार थी, इसलिए गोला आता था, वहाँ थोड़ा गड्ढा जैसा हो जाता था और फिर वह गोला भस्म हो जाता, यानी गिर जाता था, बर्बाद हो जाता था। लेकिन इस स्थिति में भी लगातार चूंकि गोले बरसाए जा रहे थे, फिर भी महलों को काफ़ी नुकसान हुआ था, लेकिन अंदर के बैठे लोग सुरक्षित फिर भी महसूस कर रहे थे और थे। महल के हरेक दालान पर गोले गोले पड़ने लगे। तब तो सब लोग घबराकर नीचे की एक कोठरी को निर्भय स्थान समझकर उसमें भरने लगे। उस कोठरी के ऊपर पांच मंजिलें थीं। भरते भरते उसमें चौंसठ आदमी जमा हो गए और वह ठसाठस हो गई। मैं भी उस कोठरी में था, दासियां भी थी। गर्मी और भीड़ तथा प्राणों के भय के कारण शरीर से पसीना छूट रहा था, सांस छोड़ने की भी जगह न थी। मैं तो बिल्कुल घबरा गया था। पूरी चार घड़ी में, पूरी चार घड़ी यानी पूरे चार घंटे उसी में कटी।
यानी एक जब लगातार गोले आ रहे थे दालान में, तो सभी लोग जो महल में थे वो सभी एक रूम में इकट्ठे हो गए। उसमें लेखक जिक्र करते हैं कि चौंसठ आदमी थे। तो ये एग्जैक्ट डाटा है, एग्जैक्ट पूरा आंकड़ा है कि इतने लोग थे। यह तो कोई आंखों देखा आदमी ही कर सकता है ना, इसमें किसी भी प्रकार से कोई भी झूठ बात नहीं लिखी गई है। चौंसठ लोग एक कमरे में एकत्र हो गए थे डर से, चूँकि लगातार गोले दालान में आ रहे थे। ऐसे ये स्वयं भी थे। लेखक लिखते हैं कि सांस लेना भी मुश्किल हो गया था, ऐसी स्थिति थी उस जगह। एक साथ इतने लोग इकट्ठे हैं, डर रहे हैं, रो रहे हैं, ऐसी स्थिति में एक ही रूम में इतने लोग हैं तो किस प्रकार की स्थिति होगी आप कल्पना करें। पूरी चार घंटे घड़ी उसमें काटी, यानी पूरे चार घंटे लोग उसमें रहे। मृत्यु के भय से बढ़कर दूसरा कोई भय नहीं, सबके ही जीव कसमसा रहे थे। परंतु बाई साहब के गोलंदाजों ने बड़ी दिलेरी और फुर्ती दिखाई, अंग्रेजों की तोपों को खाली कर दिया। तब कहीं जाकर महल में गोले पड़ने बंद हुए और सब लोग उस कोठरी से बाहर निकले। यानी युद्ध हो रहा था, दालान पे लगातार गोले बरसाए जा रहे थे, सभी लोग डर से एक कमरे में छुपे हुए थे, लेकिन ऊपर से युद्ध चल रहा था, किले से युद्ध चल रहा था। युद्ध चल रहा था तो बाई की बाई के सैनिक इतने मेहनती और इतने ताकतवर थे और इतनी शक्ति के साथ लड़ रहे थे, इतनी जज्बे के साथ लड़ रहे थे कि उन्होंने अंग्रेज़ों के गोले दागने वाले तोपों को समाप्त कर दिया था। और जब समाप्त किया तब फिर वहाँ से गोले आने बंद हो गए और तब लोग भयमुक्त हुए और उस रूम से बाहर निकले। यही स्थिति थी उस समय। इस तरह लगातार ग्यारह दिन लड़ाई चल चली। फिर शाबाश है उस स्त्री को। उस रात को रोज की तरह बाई साहब शहर के और किले पर गश्त लगाकर जब बंदोबस्त कर रही थी, इतने में ही एक भेदिए ने आकर खबर दी कि दो ढाई लाख रुपयों का गोला बारूद खर्च करके भी अंग्रेज सरकार को जय मिलती दिखाई नहीं देती। उनका गोला बारूद भी अब चुक गया है, इसीलिए कल पहर भर लड़ाई लड़ने के बाद उनका लश्कर उठ जाएगा। यानी ग्यारह दिन लगातार लड़ाई चली है और रानी लक्ष्मीबाई जो हैं वो तैयार हैं, मुस्तैदी के साथ खड़ी हैं, प्लान बना रही हैं, योजना बना रही हैं कैसे युद्ध करना है अगले दिन। लेकिन तभी एक आदमी झूठी खबर लेकर आता है और यह बताता है कि ढाई तीन लाख रुपए खर्च कर चुके हैं अंग्रेज, लेकिन फिर भी वो जीत नहीं सके हैं और उनका गोला बारूद जो वो लेकर आए थे वो सब समाप्त हो चुका है। ऐसी स्थिति में कल दोपहर होते होते वो यहाँ से चले जाएंगे। अब यह सुनकर रानी लक्ष्मीबाई बहुत खुश होती हैं और केवल वही नहीं बल्कि वहाँ उपस्थित सारे लोग बहुत आनंदित हो जाते हैं कि चलो अब इस युद्ध से निजात हमें मिलने वाला है। लेकिन क्या ऐसा सचमुच होता है, ये हम आगे पढ़कर समझेंगे।
इसीलिए कल पहर भर लड़ाई लड़ने के बाद उनका लश्कर उठ जाएगा। यह सुनकर बाई साहब को कितना आनंद हुआ होगा, यह तो उनका मन ही जानता होगा। उनके चेहरे पर और भी चमक आ गई, दमक आ गई और उनकी शक्ति और हिम्मत दुगनी हो गई। उस रात को दो बजे के लगभग निश्चिंत होकर वह गहरी नींद में सो गई। यानी जब एक भेदिया आकर यह कहता है कि अंग्रेज़ों की ओर से जो युद्ध चल रहे थे अब ज़्यादा युद्ध नहीं चलेंगे, उनके सारे गोले बारूद नष्ट हो चुके हैं, सब खत्म हो चुका है और वो युद्ध जीत नहीं पा रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में कल लड़ाई दोपहर तक चलेगी और वो चले जाएंगे। ये सुनने के बाद रानी लक्ष्मीबाई बहुत खुश होती हैं, उन्हें लग असीम आनंद प्राप्ति होती है और यही कारण है कि उस रात वो पूरे आनंद के साथ सोती हैं। लेकिन यह जो खबर थी, यह खबर पूरी तरह से भ्रामक थी। ये हम आगे देखेंगे कि कैसे वो कहाँ वो खबर बिल्कुल झूठी थी और अंग्रेज फिर दूसरी दुगनी शक्ति के साथ फिर आक्रमण करते हैं। लेकिन बाई साहब के ग्रह अच्छे नहीं थे। लगभग पौ फटने के समय शहर के दक्षिण बाजू की तोप एकाएक बंद पड़ गई। यानी दक्षिण तरफ का तोप जो चल रहा था वो अचानक बंद हो गया। यह खबर लेकर एक आदमी आया और बाई साहब को जगाकर उसने सारा हाल कहा। सोई हुई थी, निश्चिंत होकर सोई थी वो, लेकिन तभी एक आदमी आकर कहता है कि दक्षिण की तरफ जो तोप चल रहा था वो बंद हो गया है। सारी हकीकत सुनकर सबके पेट में पानी हो गया। यानी अब ये खबर आ गई कि वो जो सूचना सुनाई गई थी वो गलत थी, वो झूठी सूचना थी। सबकी हालत ख़राब हो गई। सारी हकीकत सुनकर सबके पेट में पानी हो गया और हमारे प्राण भीतर ही भीतर घुटने लगे। हर हर अट्ठासी पहर तक बड़ी बहादुरी से लड़ने के बाद अंत में अंग्रेज़ों ने शहर को सर कर ही लिया। यानी अंग्रेज पूरे शहर में घुस गए थे, पूरे शहर पर उन्होंने कब्जा कर लिया था। छठी मंजिल पर जाकर मैं दे, देखने लगा। लेखक देखने लगते हैं। उस समय सवेरे का धुंधला प्रकाश पड़ रहा था। देखा हजारों मजदूर मजदूरों के सिर पर घास के गट्ठर रखाए, उनके पीछे पीछे गोरे सिपाही शहर की दीवार चढ़े आ रहे हैं। देखते ही देखते वे ऊपर आ पहुंचे। घास वालों ने दीवार के पास पहुंचते ही अपने सिर के गट्ठर एक पर एक फेंक कर सीढ़ी बना दी और उसके ऊपर से होकर गोरे सिपाही उतरने लगे। दीवार पर बाई साहब के सिपाहियों में से कुछ तो भाग निकले और जो सूर थे उन्होंने यथाशक्ति गोरों को रोका, परंतु वो बेचारे बहुत थोड़े थे, इसलिए मार डाले गए। दस बारह मिनट के अंदर ही अंदर हजारों गोरे शहर की दक्षिण दीवार पर दिखाई देने लगे।
यानी लेखक बता रहे हैं कि जब यह सुबह उठकर देखते हैं छठवीं मंजिल से जाकर, तो देखते हैं कि हजारों मजदूर जो है वो माथे पर गट्ठर लेकर आ रहे हैं और उसके पीछे अंग्रेज सिपाही हैं। और वो सभी लोगों ने क्या किया, उस गट्ठर को रखा और उसके गट गट्ठर एक दूसरे पर रखकर सीढ़ी की तरह बनाते जा रहे थे और गोरे सिपाही जो थे वो उस पर चढ़कर शहर की दीवार को पार कर रहे हैं और अंदर आकर उन लोगों ने तबाही मचानी शुरू कर दी। और यह स्थिति देखकर, यह दृश्य देखकर एक ओर जहाँ लेखक भय से चिंतित हो जाते हैं और उससे ज़्यादा चिंता में महारानी लक्ष्मीबाई भी पड़ जाती हैं। ये पूरी भयावह स्थिति उस पूरे शहर की हो रखी है उस समय। बाई साहब ने जैसे ही हकीकत को समझा वैसे ही सहस्त्र बिच्छुओं के डंक मारने के समान उन्हें दुख हुआ। चेहरे की आब उतर गई, अक्ल गुम हो गई। सोने के पहले जो खबर सुनी थी वह क्या थी और अब यह खबर, इसका अर्थ क्या है? यानी वही बात हुई जिसका मैं अभी जिक्र कर रहा था कि सोने के पहले रात में जो एक भेदिया यह खबर लेकर आया था कि अंग्रेज़ों के गोले बारूद नष्ट हो चुके हैं, वह अब युद्ध करने की स्थिति में नहीं है और वह अपना सारा बोरिया बिस्तर समेटकर कल दोपहर में जाने वाले हैं। ये खबर सुनाई दी और इस खबर को सुनने के बाद रानी को बड़ा असीम आनंद प्राप्त होता है, आम लोग भी बहुत खुश होते हैं। लेकिन यह अंग्रेज़ों की चाल थी ताकि जो दूसरे लोग हैं, यानी झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के तरफ के लोग हैं और स्वयं रानी, वह सब निश्चिंत हो जाएं और उसी निश्चिंतता का लाभ उठाते हुए दुगनी उत्साह के साथ वहाँ से हमले हों ताकि संभलने का मौका नहीं मिले। और यही हुआ था कि अंग्रेज़ कहीं गए नहीं थे और अंग्रेज़ वापस मजदूरों को लेकर और गट्ठर लेकर और फिर पूरे शहर में प्रवेश करते हैं और पूरे शहर की स्थिति को नेस्त नाबूद कर देते हैं। भय, दुख और आश्चर्य से चित्त ऐसा उद्विग्न हुआ कि क्या करना चाहिए उन्हें कुछ सूझता ही न था। यानी अब भय भी उनके मन में आ गया, दुख और आश्चर्य कि ऐसा कैसे हुआ। उन्हें यह समझ ही नहीं आ रहा था कि अब क्या किया जाए। बाहर आकर शून्य दृष्टि से वे दक्षिण दिशा की ओर देखने लगी, जहां हजारों गोरे सिपाही बढ़े चले आ रहे थे। परंतु बाई साहब हम भट्ट भिक्षुकों की तरह कुछ नादान थोड़े ही थीं। भय और विचार शून्यता का क्षण दूर गया। तुरंत ही बाई साहब को सुरत्व का आवेश आ गया। यानी दक्षिण दिशा में जब उन्होंने देखा, रानी लक्ष्मीबाई ने, तो देखा कि हजारों गोरे सैनिक आ रहे हैं, बढ़ते चले आ रहे हैं किले की तरफ।
पहले तो इनके होश उड़ गए थे, लेकिन जब देखा कि अब युद्ध समीप आ चुका है, अब दूसरा कोई विकल्प नहीं है, तो लेखक कहते हैं कि वो हमारी तरह भट्ट भिक्षुक थोड़ी हैं। अचानक उन्हें शूरत्व, ओज और शक्ति जागृत होती है और वह फिर तैयार होती हैं युद्ध करने के लिए। तुरंत वहाँ से उठती हैं और अपने आप को तैयार करने लगती हैं। पंद्रह सौ विलायती अर्थात मुसलमान अरब जो बहुत दिनों से उनके यहाँ नौकर थे, उन्हें लेकर तलवार खींचकर वे तुरंत ही किले से नीचे उतरी और बड़े दरवाजे से दक्षिण की ओर चल दी। गोरे लोग शहर में आ गए थे। उनकी तलवारें भी म्यानों से बाहर निकल आई थी। सबके पीछे से चलते हुए बाई साहब सेना के मध्य से होकर तलवार लिए आगे बढ़ रही थी। गोरे और विरायती लोगों की तलवारों में गांठ पड़ते ही चारों ओर भीषण दृश्य उपस्थित हो गया कि उसकी उपमा केवल महाभारत के युद्ध से ही दी जा सकती थी। यानी कि पंद्रह सौ मुसलमान और अब अरब के लोग नौकर जो कई सालों से इनके पास नौकरी कर रहे थे, रानी लक्ष्मीबाई के पास, वो सभी विश्वस्त थे। उन सैनिकों के साथ यह तलवार लेकर और युद्ध में कूद पड़ती हैं। और जब दोनों अंग्रेज और लक्ष्मीबाई के बीच युद्ध प्रारंभ होता है तो लेखक लिखते हैं कि इस युद्ध की उपमा केवल, इसकी जो तुलना है केवल महाभारत के युद्ध से की जा सकती है। उस प्रकार का युद्ध चल रहा था, केवल तलवार से आपसी युद्ध चल रहा था और युद्ध में लोग मारे जा रहे थे, काटे जा रहे थे। इस प्रकार की स्थिति वहाँ भयावह स्थिति उत्पन्न हो गई थी। सौ तक गिनती गिनने में देर लगेगी, परंतु जोश में भरे हुए विलायतियों को सैकड़ों गोरे मारने में उतनी देर नहीं लगी। बाकी जो बचे थे वे शहर में इधर उधर भागकर घरों और पेड़ों की आड़ में बंदूक तानने लगे। यानी ये लोग जिन सैनिकों के साथ रानी लक्ष्मीबाई लक्ष्मीबाई गई थी, तेज गति से अंग्रेजी सैनिकों को मारने लगे और ऐसी स्थिति में मारने लगे कि सारे अंग्रेज कहीं कहीं छुप जा छुप गए, कुछ मारे गए और कुछ शहर में, घर में, किसी पेड़ों की ओ, ओट में जाकर छुप गए और वहाँ से बंदूक तानने लगे। पीछे से जो गोरे लोग आ रहे थे उन्होंने भी तलवार न चलाकर दूर से ही गोलियां मारनी शुरू कर दी। यानी कि जो पीछे से अंग्रेज लोग आ रहे थे, जब युद्ध प्रारंभ हो गया था तो पीछे से जो अंग्रेज आ रहे थे वो लोग भी देखे कि तलवार का युद्ध चल रहा और हम टिक नहीं पा रहे हैं, तो ऐसी स्थिति में उन लोगों ने बंदूक चलाना शुरू कर दिया। और हम सभी जानते हैं कि युद्ध में जो भारतीय समाज की हार हुई थी उसके पीछे सबसे बड़ा कारण इन्हीं शस्त्र अस्त्रों का था कि हमारे लोग तलवार से लड़ रहे थे और वो उन्नत किस्म के बंदूकों से लड़ रहे थे, जिसके कारण हमारी सेना जो है वो कमज़ोर पड़ती थी और कई प्रकार के युद्धों में हम हार जाते थे। और वही स्थिति यहाँ हो रही थी कि तलवार के युद्ध में हम जीत रहे थे, लेकिन वहाँ से गोलियों से हम लोगों को मारा जा रहा था और ऐसी स्थिति, और वो छुप छुप कर मार रहे थे।
उस समय बाई साहब के साथ एक पचहत्तर वर्ष का वृद्ध और पुराना सरदार था। वह आगे आकर बाई साहब का हाथ रोककर कहने लगा, महाराज, इस समय आगे जाकर गोली का शिकार होना व्यर्थ है। गोरे लोग इमारतों की आड़ लेकर गोलियां चला रहे हैं। सैकड़ों गोरे शहर के अंदर आ गए हैं, इसीलिए शहर के सब फाटक उन्होंने खोल दिए हैं। इस समय लड़ने से कुछ हासिल नहीं होगा। आप किले में जाकर दरवाज़ा बंद करके फिर कोई युक्ति सोचें। हमें समय को फिर से लौटना लौटा लाना है। यह कहकर उसने बाई साहब को वापस भेज दिया। हाँक मारकर विलातियों से भी लौटने को कहा। सब लोग किले में पहुंचकर फाटक बंद करके बैठ गए। यानी युद्ध में हो ये रहा था कि जब आमने सामने की लड़ाई होने लगी तो हमारे सैनिक जीतने लगे। फिर जब अंग्रेज हारने की स्थिति में पहुंचे तो उन लोगों ने गोलियां चलानी शुरू कर दी, लेकिन फिर भी हमारे सैनिक आगे बढ़ते जा रहे थे और उन्हीं के बीच में महारानी लक्ष्मीबाई भी जा रही थी। तो इन्हें अचानक एक पचहत्तर वर्ष का बूढ़ा आदमी इन्हें रोकता है और समझाता है कि वो लोग गोलियां चला रहे हैं, छुपे हुए हैं, इस तरह से बीच में जाकर मरने का कोई फ़ायदा नहीं है। हम लोग वापस लौटते हैं और महल में बैठकर फिर से सोचेंगे कि किस प्रकार से नए तरीके से युद्ध शुरू किया जाए, क्योंकि वो लोग कहीं ना कहीं छुपे हुए हैं, कहीं घर में छुपे हुए हैं, कहीं पेड़ के नीचे छुपे हुए हैं, कहीं और छुपे हुए हैं और छुप छुप को छुप छुप कर गोलियां चला रहे हैं। वो सा, सामने आकर युद्ध नहीं कर रहे हैं। ऐसी स्थिति में हमारा हारना तय है, इसीलिए हम लोग चलें, वापस लौट जाएं। और उन्होंने समझाकर बाई साहब को भेजा और फिर सारे सैनिकों को भी उसने किले के अंदर जाने को मना लिया। तो आपने देखा विद्यार्थियों कि यह युद्ध किस प्रकार से एक अलग दिशा में जा रहा है। पलड़ा कभी इस ओर कभी उस ओर, कभी अंग्रेज़ों को लगता है कि वह जीत गए, कभी रानी लक्ष्मीबाई के सैनिकों को लगता है कि हम जीत गए, और यह युद्ध यूं ही लगातार चलता रहा है। तो ऐसी स्थिति में इस युद्ध की क्या परिणति होती है, किस परिणाम तक यह युद्ध जाता है, उसको देखने के लिए हमें अध्याय को और पढ़ना होगा। किंतु अभी हम आज इसे यहीं विराम देते हैं। फिर अगली कक्षा में आपसे पुनः मुलाकात होगी। तब तक के लिए नमस्कार।